करें वह थे जैसा कि आप जानते हैं दोस्तों कि हमारा जो 1953 यह बहुत अच्छा होने वाला है यह वह इंग दोनों से स्प्सक्रिप यहां लोग Bitcoin को Day Candle पे analysis करते हैं साथ-साथ हम लोग Stock Market भी analysis करते हैं तो subscribe करना ना भूले है हमारे चैनल को subscribe कर दीजेगा दोस्तों तो आपको बहुत सारे अलग-अलग जो चैनल है उसको subscribe भी नहीं करना पड़ेगा क्योंकि इसमें हम लोग crypto से related सारा news cover करते हैं साथ-साथ analysis और Stock Market भी हम लोग इसमें cover करते हैं जैसे कि आप देख रहे हैं दोस्तों कि Bitcoin का हम लोग डे candle पर फिर से analysis करने वाले हैं दुबारा से लास्ट वीडियो में मैंने क्या बोला था उसको थोड़ा सा जान लेते हैं मैंने यह बोला था कि जब तक इस लाइन के उपर नहीं निकलेगा लेकिन ऐसा नहीं होता है दोस्तों एक range होता है range अभी तक breakout नहीं हुआ साथ साथ अगर यह line break करता है उपर की तरफ तो यहां पर क्या हो सकता है यहां पर आपको buy indicator भी देखने को मिलेगा जैसा कि यहां पर buy indicator मिला था उसके बाद यहां इस line से उपर तो market गया ही गया साथ साथ इसको support of resistance का काम यह line करने वाला है यानि कि यह कौन सा लेबल है लेवल चेक कर लीजे 16950 यह बहुत important लेबल होने वाला 16900 इसके उपर अगर closing आता है bitcoin में तभी bitcoin इस level को touch करेगा पैसाथ हजार का और उसके बाद 68000 का तो यह important लेबल होने वाला है bitcoin के लिए जब तक इसके उपर ना निकले call के side आपको सोचना नहीं है प्लस आपको future buy करके नहीं चलना है अभी क्या कर सकते हैं अभी मैं एक ही चीज बनूंगा जैसे ही यह line break हो नीचे की तरफ का यह line ब पुरंत से selling position बना सकते हैं यानि की future sell कर सकते हैं bitcoin में और आपको यह target कहां तक आने वाला है पहला टार्गेट तो यह आएगा जो कि है 53,000 53,550 का सेकेंड टार्गेट जो आपको मिलेगा वह आपको यह मिलेगा जो कि है 48,900 का यह आपको आसानी से target मिलने वाले हैं अगर आ आपका इस लेवल के नीचे market आ गया जो कि है 57,400 तो market का target यह आने वाले सामय में हो सकता है क्योंकि यहां पर आप देखेंगे कि यहां पर भी लग रहा था ना सभी को कि यहां से market निकलेगा यहां से support लेगा यहां से निकल जागा ओपर की तरफ लेकिन क्या हुआ यहां प तो यह चीज हो सकता है अगर market इस level को break करता है यह level बहुत ही important है जैसे ही इसको break करेगा एक बहुत तेजी सी gear out देखने को मिलेगा जो कि इस level तक market को ला सकता है यानि कि bitcoin को यहां ला सकता है अभी जो है वो positive कब होगा जब positive news आएगा यानि कि कुछ positive news अमेरिका से या फिर तो worldwide जो है वो positive news होना चाहिए positive अगर ऐसा होता है तो भी इसमें बहुत तेजी से आपको यहां पर green candle बनते हुए दिखाई देगा अधर्वाइस यह slowly slowly करके इसको भी break कर देगा और इसके नीचे भी दिखाई दे रहा है कि market इस level तक आते हुए आपको दिखाई दे सकता है तो बने रही है हमारे चैनल के साथ इस टॉक मांगे 09 एन के साथ और अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो like बटन दबा दीजे दोस्तो subscribe बटन भी दबा दीजे ताकि वीडियो का notification आपको time पर मिलते रहे और comment करके आपको अगर कुछ पूछना है तो comment करके आप पूछ सकते हैं WhatsApp नमबर जो है हमारे description में दिया हुआ है वहां से भी आप कुछ detail जगत जाना चाते हैं तो वहां से भी पूछ सकते हैं within 10 minutes आपको जो है reply दे दिया जाएगा ठीक है दोस्तों मिलते हम ने इस वीडियो में तब तक लिए thank you thank you